हेलो हाय दोस्तों, मैं हूं sajida। मेरे चैनल पे आप सबका वेलकम है दोस्तों। आज आपको बहुत ही अच्छी टिप्स और ट्रिक्स मिलने वाली है। इस टिप्स की हेल्प से आप अपने घर के बड़े बुज़ुर्ग या फिर बच्चे के जो कफ जमा हो जाता है सीने पे, उससे छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों। जो कफ जमा होता है दोस्तों, उसका कारण सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, अन्य प्रकार के इन्फेक्शन भी हो सकते हैं दोस्तों। ये सारे चीज़ें जब मौसम या क्लाइमेट चेंज होता है तभी होना शुरू होते हैं। हालांकि इसका कई इलाज करवाते हैं लोग, मगर दोस्तों इससे आपको इंस्टेंट रिज़ल्ट नहीं मिलता है। इससे परेशान मत होइए दोस्तों। मैं आज आपको बहुत ही सिंपल सा आसान सा घरेलू नुस्खा बताऊंगी, जिसकी मदद से आपके घर के बड़े बुज़ुर्ग या फिर बच्चे या जैसे हम बड़े के सीने पे जो भी कफ कफ जमा है, बलगम जमा है दोस्तों, सारे चीज़ों से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ एक चम्मच गुड़। ये देखिए दोस्तों, ये है देसी गुड़ और ये ताज़ा गुड़ है दोस्तों, इसलिए थोड़ा सी ये चिटक रहा है क्योंकि ये ताज़ा है और देसी है। आपको जो भी मिले दोस्तों वो ले लीजिए, लेकिन देसी गुड़ यानी कि गांव का जो गुड़ होता है, गांव साइड का, वही आपको मिल जाए तो बेस्ट है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले लिया है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सी हल्दी लूँगी, यानी कि हमने एक चम्मच गुड़ लिया है तो वन टीस्पून के करीब हमें लेना है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी के ऐसे गुण होते हैं जिससे कफ के जल्दी इंस्टेंट रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों। इसमें थोड़ा सी हमें नमक ऐड करना है। अब इन चीज़ों को थोड़ा से मिक्स करती हूँ ताकि ये आपस में थोड़ा मिक्स हो जाएगा तो अच्छा रहेगा। ये देखिए कुछ इस तरह से होना चाहिए दोस्तों। इसको मैंने मिक्स कर लिया है दोस्तों। जो गुड़ हमने ऐड किया है इसमें एक ऐसा गुण होता है जो कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें थोड़ा सी हनी भी लेना है। हमें देखिए दोस्तों, जो हमने गुड़ का इस्तेमाल किया है, आप सबको पता है कि कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है और हनी भी कुछ कम नहीं है दोस्तों। इंस्टेंट रिज़ल्ट के लिए मैंने ये दोनों का इस्तेमाल किया है और साथ में मैंने हल्दी का इस्तेमाल किया है, जो कि ये दोनों मिलकर काम करेगा, उसके फास्ट में हल्दी काम करेगा दोस्तों। इससे आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। जो भी कफ है वो धीरे धीरे दोस्तों पिघलना शुरू हो जाएगा। लगातार इसको तीन दिन इस नुस्खे को खाना है दोस्तों, सुबह शाम खाना है। और मैं आपको बता देती हूँ, ये देखिए कुछ इस तरह से बन गया है ये। तो दोस्तों आपको मैं बताती हूँ कि आपको कितनी मात्रा में खाना है, बड़े हैं या फिर बच्चे को खिलाना चाहते हो तो आपको कितनी मात्रा में खाना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जो छोटे बच्चे हैं वो इतना खा सकते हैं।
अगर आप बड़े, हम बड़े खा रहे हैं दोस्तों तो हमें पूरा इतना खाना है। ये देखिए इतनी मात्रा में खाना है, आपको लगातार तीन दिन खाना है दोस्तों। इससे में आपको बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी है। इसको एक, एक तरीका और है दोस्तों खाने का, या फिर आप हल्दी और हनी को मिक्स कर दीजिए गरम दूध में, एक गिलास गरम दूध में, या फिर आधा कप ले सकते हो, जितना भी आप पीना चाहते हो वो हिसाब से ले लीजिए। और गुड़ को आप ऐसे ही खा लीजिए। इन दोनों तरीके में से आपको जो भी पसंद आए दोस्तों, या खा सकते हो या पी सकते हो। आपकी बॉडी में ये जाना चाहिए पूरे तीन दिन तक का लगातार, इसमें आपको कोई कंजूसी नहीं करना है। कंटिन्यू आप इस्तेमाल कीजिए, आपके जो सीने पे कफ जमा है, बलगम जमा है, वो धीरे धीरे दोस्तों निकलना शुरू हो जाएगा। अगर दोस्तों ये नुस्खा आपके काम आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल हो, आपको लगता है कि मेरा नुस्खा हंड्रेड परसेंट काम करेगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना और अपनी फैमिली, रिलेटिव, फ्रेंड्स के साथ जिसके चाहे साथ आप शेयर कर सकते हो दोस्तों। लेकिन दोस्तों मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, आप तीन दिन तक का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला आपको रिज़ल्ट ज़रूर देखने को मिल जाएगा। तो फिर से मिलूंगी एक अच्छी सी new tips and tricks video के साथ। तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिए। बाय बाय दोस्तों।